खबर बिजनौर से है, जहां एस पी और एस एस पी के निर्देश पर सर्विलांस टीम द्वारा अथक प्रयास करके जनहित में एक सौ दो खोए हुए मोबाइल फोनों को बरामद किया गया है, जिनकी कीमत करीब पंद्रह लाख पचानवे हजार रुपये बताई जा रही है। वहीं पुलिस ने सभी खोए हुए मोबाइल फोनों को उनके मालिकों को सौंप दिया है।
देखिए, आज अमेठी जिले का सर्विलेंस टीम ने अथक प्रयास करके जो मोबाइलों खोए गए मोबाइलों को बरामद करके उनके मालिकों का दिया गया है। लगभग एक दो एक सौ दो मोबाइल का है, मोबाइल बरामद किया है। इसका कीमत लगभग सोलह लाख का है। ये मालिकों को वापस किया गया है।
खबर आगरा से है, जहां सर्दी में मौसम के साथ घना कोहरा देखने को मिला। साथ ही बर्फीली हवाओं ने सर्दी में इजाफा किया है। बता दें कि निचला तापमान तीन दशमलव दो डिग्री रहा। वहीं गलन के मारे हाथ पांव चलाना मुश्किल हो गया। लोगों को खुले में निकलते ही सर्दी का जबरदस्त हमला झेलना पड़ रहा है। बताते चले कि हालात ऐसे रहे कि गर्म कपड़े पहनने के बाद भी कोई राहत नहीं मिल रही। खबर बांदा से है, जहां जिला अस्पताल ट्रॉमा सेंटर में डॉक्टर मोबाइल के रोशनी में मरीजों का इलाज करते देखे गए। बता दें कि लगभग चालीस मिनट तक जिला अस्पताल ट्रॉमा सेंटर की लाइट गुल रही। गौरतलब है कि हाल ही में डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक ने जिला अस्पताल में व्याप्त अव्यवस्थाओं की जांच के आदेश दिए थे, क्योंकि अव्यवस्थाओं के चलते बांदा जिला अस्पताल हमेशा सुर्खियों में रहता है। वहीं डॉक्टरों द्वारा मोबाइल की रोशनी में इलाज किए जाने का वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है।
जिला अस्पताल बच्चे को लेके आए थे, भाप दिलवाने दिखवाने आए थे, इसको खांसी आ रही थी,
क्या भाप दिलवाने लाए थे क्या? अच्छा, तो भाप क्यों नहीं दिलवा रहा है?
लाइट चली गई है,
लाइट नहीं है जिला अस्पताल में। क्या टाइम हो रहा है दिन के?
पौने पाँच होने जा रहे हैं।
सी एम एस साहब, एक विडियो वायरल हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि चालीस मिनट तक जिला अस्पताल में बत्ती गुल रही है और मोबाइल और इमरजेंसी के सारे इलाज किया जा रहा है,
देखिए, ये घटना करीब साढ़े चार बजे की है। जैसा कि आप जानते हैं, शीतलहर चल रही है। अस्पताल में चारों ओर वार्डों में, ट्रॉमा सेंटर में ट्रॉमा सेंटर में कम से कम तीन ब्लोअर हमारे चल रहे हैं, वार्डों में भी ब्लोअर चल रहे हैं। तो विद्युत वायरिंग जो है हीट होके थोड़ा सा उसमें फॉल्ट आ गया था, जिसको तत्काल हमारे इलेक्ट्रीशियन ने ठीक किया है। और मेरे ख्याल से पंद्रह मिनट ये लगा ठीक करने में। तो उसमें उस समय जनरेटर भी नहीं चला सकते थे, क्योंकि जो है उसी लाइन जो मेन लाइन ही फॉल्ट कर गई थी। और तत्काल इलेक्ट्रीशियन हमारे यहाँ चौबीस घंटे जनरेटर कक्ष में ड्यूटी पर रहते हैं, तत्काल उन्होंने ठीक कर दिया। पंद्रह मिनट में लाइट आ गई है, तो इसमें कोई समस्या नहीं।
जनरेटर नहीं चालू किया गया।
जनरेटर नहीं चालू किया जा सकता जा गया क्योंकि मेन लाइन ही जो ट्रॉमा सेंटर में जा रही है वही फॉल्ट कर गई थी, तो उसी से तो जनरेटर की लाइट जाएगी, तो इसलिए पहले उसको ठीक किया गया, तत्काल बिजली आ गई पंद्रह मिनट में।
खबर इटावा से है, जहां कायाकल्प अवार्ड योजना के अंतर्गत सी एच सी परिसर में जसवंत नगर में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। वहीं कार्यक्रम में एस डी एम व सी एम ओ इटावा मौजूद रहे। बताते चले कि मरीजों को अच्छी से देखभाल व घायलों के उचित इलाज के साथ ही अन्य स्वास्थ्य संबंधित बीमारियों में पूरे स्टाफ के द्वारा जिले में प्रथम व यू पी में सोलहवां स्थान हासिल करने के कारण जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी व एस डी एम ने स्वास्थ्य कर्मचारियों को प्रशस्ति पत्र देकर उनका सम्मान किया है। वहीं इस अवसर पर एस डी एम ने कहा है कि हम आशा करते हैं कि हम यू पी में प्रथम स्थान हासिल करेंगे। खबर कासगंज के ढुलना थाना क्षेत्र से है, जहां घने कोहरे के चलते एक कार पेड़ से टकरा गई। इस दौरान हादसे में चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, जबकि घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। वहीं बताया जा रहा है कि कार सवार लोग दिल्ली से वापस आ रहे थे, तभी रास्ते में यह हादसा हो गया।
ये लोग हैं सेवनपुर के।
अच्छा।
हाँ, और ये दिल्ली से आ रहे थे, मे बी पॉसिबल, और यहाँ आते एकदम गाड़ी पेड़ से टकराई है। टकराने के बाद जो है लोगों ने आवाज़ सुनी है, तो बड़ा मुश्किल से लोगों ने डेड बॉडी का डेड बॉडी जो है दो तीन तो तीन तो स्पॉट पे ख़त्म हो गए थे यहाँ, एक तो जो है निकालते पे ख़त्म हुई है, तो बाकी को एम्बुलेंस वगैरह सब ले गई है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पहुँचे हैं सारे के सारे।
तो
गाँव वालों ने बहुत हेल्प की है, गाँव वालों ने बहुत अच्छी तरीके से बेचारों ने इनका साथ दिया है। हाँ, समझे।
तो आप इधर ये गाड़ी जो है दिल्ली से आ रही थी शायद।
ये गाड़ी शायद मे बी पॉसिबल, क्योंकि दिल्ली में लोगों का व्यापार रहा होगा तो दिल्ली से ही आ रहे हैं।
हमारे थाना डोलना और मिलराम के बीच में एक स्विफ्ट डिजायर लाल रंग की गाड़ी जो है घना कोहरा के वजह से ये गाड़ी पेड़ से टकरा कर एक्सीडेंट हुई। इसी एक्सीडेंट में थाना सहावर के छह लोग जो दिल्ली से वापस आ रहे थे, इनकी उनमें से चार लोग, उनमें से एक महिला भी है, उनकी मृत्यु हो गई है और दो लोग, एक महिला और एक पुरुष, उपचार हेतु हॉस्पिटल भेजा गया है और बाकी अन्य जो भी चीज़ें सामने आएंगी आपको अवगत कराया जाएगा।
कहाँ के थे सर ये कुछ पता?
ये गांव सेवनपुर थाना सहावर के निवासी थे।
गाँव सेवन।
ये किसी काम पर दिल्ली गए थे और दिल्ली से वापस आते वक्त घना कोहरा के वजह से आ, ये आ, इनकी गाड़ी जो है सीधा आ, एक पेड़ से टकराई और पेड़ से टकराने से चार लोगों की मृत्यु वहीं पे तुरंत हो गई थी। उनमें से एक महिला भी है और दो लोगों की उपचार, दो लोगों को उपचार हेतु भेजा गया, उसमें एक महिला भी है।
खबर bihar के भागलपुर जिले से है, जहां घरेलू विवाद के चलते पति ने पत्नी की निर्मम हत्या कर दी। घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी पति ने शव को सुनसान बगीचे में फेंक दिया। वहीं जब लोगों ने शव को देखा तो उनके होश उड़ गए। आनन फानन में लोगों ने पुलिस को घटना की सूचना दी, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और पूरे मामले की जांच पड़ताल भी शुरू कर दी।
हाँ।
तो के के केकरा झगड़ा होलै?
पतिया पत्नी में।
अपने में दोनों?
हाँ, कखनी मार करलकै, कखनी झगड़ा करलकै, और नहीं का परवान।
तो अभी पति कहाँ छै ओकरो?
छेबे नहीं करै, गरम तला मरलै।
ओ
आपकी पुतहू है ना? आपका नाम क्या है?
समुखा देवी।
तोरो पुतहु छौ?
हाँ।
की की नाम छै ओकरो?
ककरा? एकरा?
हाँ,
एकरा ईशा देवी।
हाँ।
इसका पति का नाम?
ईशा कुमारी नाम लिखाई छै इस काठ में।
इसका पति का नाम, तुम्हारा बेटा का नाम?
पति
पंकज यादव।
दूध देने सुल्तानगंज जा रहे थे।
हाँ, कौन जा रहे थे?
उसके बीच में हैं कुंदन जी।
कौन जा रहे थे? कौन लगते हैं?
हमारा साला जी लगते हैं।
कहाँ जा रहे थे?
सुल्तानगंज डेली जाते हैं।
दिल्ली जाते थे। ये किस जगह घटना हुआ?
घटना की कमरगंज यात्री सेठ के पास घटना, ओवरटेक किया टेम्पू और जो है स्कॉर्पियो साइड से जा रहे थे, फेंका गए स्कॉर्पियो के।
कैसे घटना हुआ? बीच में आ गया था। किससे ठोकर लगा, स्कॉर्पियो से या टेम्पो से?
स्कॉर्पियो से जी।
स्कॉर्पियो से। तो अभी कैसा स्थिति है?
स्थिति तो गंभीर है, सीरियस है एकदम।
गंभीर है। कितना उम्र होता होगा?
उम्र पैंतालीस
चौवालीस, पैंतालीस।
पैंतालीस।
खबर bihar के भागलपुर जिले से है, जहां भारत की ग्रामीण महिलाएं सिर्फ चूल्हे चौके तक ही नहीं सीमित हैं, बल्कि अपने परिवार के पालन पोषण के लिए अब खेत खलिहानों से भी जुड़ने लगी हैं। बता दें कि भागलपुर के जगदीशपुर में रहने वाली संगीता देवी को देश भर के किसान किसान दीदी के नाम से जानते हैं। धान की फसल हो या सब्जी की फसल, वह खुद खेत में हल चलाकर फसल लगाती हैं, फिर उसे खुद ही काटकर बाजार तक पहुंचाती हैं। वहीं गांव के किसान आज इनसे टिकाऊ खेती की ट्रेनिंग भी लेने आते हैं। संगीता देवी का मानना है कि सरकार को महिला किसानों के हित में भी आगे बढ़कर काम करना चाहिए। बता दें कि संगीता देवी ने पंद्रह महिलाओं की एक टीम बनाकर जगदीशपुर ब्लॉक की रहने वाली महिलाओं को खेती करने के लिए जागरूक भी किया। वहीं अब चार सौ से भी अधिक महिलाएं इस खेती से जुड़ चुकी हैं।
कैसे कैसे क्या क्या करते हैं?
घास को काट, जंगल झाड़ साफ करते हैं, घास करते हैं।
अच्छा, हल भी अपने से चलाए हैं? बोलिए।
हाँ, हल चला रहे हैं।
क्या हल अपने से चलाए, अपने से लगाए? क्या लगाए हैं अभी खेत में?
मसूर।
हैं?
मसूर।
वो आलू भी है ना?
हाँ, आलू।
बोलिए। अच्छा, आलू अपने से लगाए, मसूर अपने से लगाए और खेत को भी साफ कर रहे हैं।
हाँ,
फिर कहाँ बेचते हैं काटने के बाद?
गाय को खिलाते हैं, गाय को खिलाते हैं।
हैं?
तो जैसे आलू का हुआ जिस समय पर जैसे तो उसको पहले हल से जुताई होता है, उसके बाद आ, और उसके बाद आलू ला के और हम लोग सब बहन मिल के इसमें आलू रोपते हैं।
कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है
क्योंकि आप महिला होकर के खेती कर रहे हैं।
हाँ, महिला होके खेती कर रहे हैं और सिर्फ अकेले नहीं, हम लोग बहुत सारे महिला हैं, जैसे कि बीस महिला हो, दस महिला हो, एकजुट मिल के और काम करते हैं खेत में।
आपके टोटल ग्रुप में कितनी महिलाएं आप शामिल हो गई हैं?
हाँ, अभी तो चार सौ महिलाएं हैं।
सब खेती करती है?
हाँ, खेती करती है, कितना नहीं भी करती है, जो उद्यमी बहन है अपने से मतलब कि करना करने के लिए चाहती है कि हम अपने बल पर खड़े रहें, कि, कि अपने अथी काम करने के लिए जो उत्साह है
ये खेती करने से कितनी हिम्मत आई है आपको?
हाँ, बहुत हिम्मत आई है और जागरूकता भी हुई है बहुत महिला, और कि हम खेती करेंगे, मेरे पास दो पैसा हो जाता है, अपने मन से जो भी मन होता है लेते हैं, करते हैं, रखते भी हैं। जैसे पढ़ाई हुआ, घर का खर्च हुआ, ये सब हम अपने मन से कर लेते हैं,
घर के तमाम फैसले खुद लेती है।
खुद लेते हैं।
खबर भागलपुर जिले से है, जहां राज्य स्तरीय युवा महोत्सव में भाग लेने के लिए भागलपुर से बासठ कलाकारों की टीम मुजफ्फरपुर के लिए रवाना हुई। बता दें कि राज्य स्तर पर होने वाले कार्यक्रम में अलग अलग जगह से बच्चे शामिल होंगे। वहीं इसमें प्रथम आने वाले छात्र छात्राओं को केरल में राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए भेजा जाएगा। बताते चले कि प्रतियोगिता के दौरान नृत्य, गायन, तबला वादन सहित सोलह विधाओं में बच्चे भाग लेंगे।
ये राज्य स्तरीय युवा उत्सव की जो आयोजन हो रही है मुजफ्फरपुर ज़िला में हो रही है और आठ और नौ तारीख को जो बच्चे इसमें प्रथम स्थान प्राप्त करेंगे, भिन्न भिन्न विधाओं में प्रतियोगिताएं जो हमारे जिला स्तर पे हुई थी उसी को राज्य स्तर पे भेजा जा रहा है। जो यहाँ प्रथम प्रतिभागी हुए थे, प्रथम पुरस्कार लिए थे, उनको राज्य स्तर पे भेजी जा रही है। और राज्य स्तर में जो भी प्रथम पुरस्कार लेंगे उनको फिर जो है कर्नाटक राष्ट्रीय महोत्सव में उनको भेजा जाएगा। और ये हमारे बासठ बच्चे टोटल लड़का और लड़कियों मिला करके है और टोटल चौदह इवेंट को लेकर के हमारी बस भागलपुर से मुजफ्फरपुर के लिए रवाना हो रही है।
किस किस विधा को लेकर जा रही है?
इसमें नाटक है, लोक गाथा है, समूह लोक नृत्य है, समूह लोक गीत है, एकल लोकगीत है, सितार वादन है, तबला वादन है, हारमोनियम वादन है, ना, नाटक है, चित्रकला है, हस्तशिल्प, फोटोग्राफी और मूर्तिकला, इतनी सारी विधाएं को लेकर के सुगम संगीत है, वाद्य वादन की प्रतियोगिताएं भी होनी है। ये तमाम विधाओं को लेकर के हमारे कलाकार राज्य स्तर पर जा रहे हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम अजय अटल है और मैं पहले जिला स्तर पे ही कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेटर था, लेकिन इस बार हमें राज्य स्तर के कोऑर्डिनेटर बनाया गया है।
खबर bihar के भागलपुर से है, जहां bihar सरकार ने अपने बूते जातिगत जनगणना की शुरुआत की है। बता दें कि घर घर जाकर बारह दशमलव सात करोड़ जनसंख्या व दो दशमलव अट्ठावन करोड़ घरों का सर्वे किए जाना है। वहीं सर्वे का पूरा काम इकतीस मई तक पूरा करने का समय तय किया गया है। जातिगत सर्वेक्षण अड़तीस जिलों में शुरू किया गया है, जहां bihar के तमाम जिलों में पाँच सौ चौंतीस ब्लॉक्स और दो सौ इकसठ शहरी स्थानीय निकाय हैं। बता दें कि पहला चरण इक्कीस जनवरी को खत्म होगा, जिसमें घरों की संख्या की गणना हो रही है। वहीं गणना कार्यों में शिक्षकों, पी आर एस और कई सरकारी कर्मियों को लगाया गया है। जातिगत जनगणना को लेकर भागलपुर के डी एम ने बताया कि इन तरह के सर्वेक्षण रिपोर्ट से समाज में संतुलित विकास को बल मिलेगा।
मकान नंबरीकरण का कार्य चल रहा है और आप लोग देख रहे हैं कि जो प्रगणक हैं वो घर घर में जा कर के सारी सूचनाएं इकट्ठित इकट्ठा कर रहे हैं और जो मकान का नंबरीकरण है, जैसे भवन संख्या, मकान संख्या, ये लिखा जा रहा है। और हम लोगों ने छः प्रगणकों के ऊपर एक पर्यवेक्षक दिया है, मास्टर ट्रेनर्स भी हैं, जैसे यहाँ के चार्ज ऑफिसर प्रखंड विकास पदाधिकारी हैं, तो वो भी लगातार इसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं और सारे ज़िले के वरीय पदाधिकारी आज फील्ड में हैं और इस काम को बहुत तरीके से और जैसा विभाग का गाइडलाइन है उसका अक्षरशः अनुपालन करते हुए इसको हम लोग कंप्लीट कराएंगे। एक बहुत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है और पूरे राज्य में आज इसकी शुरुआत हुई है और इससे जो आंकड़े आएंगे उसका बहुत बेहतर उपयोग विभिन्न नीतियों के निर्धारण में, नई पॉलिसीज़ बनाने में होगा और एक सही आंकड़ा जो है वो हम लोगों को मिल पाएगा। तो इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से हम लोग पूरे ज़िले में संपन्न करेंगे।
सभी प्रखंडों से रिपोर्ट कब तक लेंगे सर?
वो अभी ये चल रहा है, जैसे मकान सूचीकरण का काम आज से शुरू हुआ है, ये आगे कंटिन्यू करेगा। तो हम लोग डेली रिपोर्ट भी जो है वो कलेक्ट करेंगे। प्रखंड के वरीय पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी सब लोग इसको देख रहे हैं और डेली का प्रोग्रेस जो है वो हम लोग आप लोगों के साथ भी शेयर कर देंगे और ये काम जब जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद डाटा एंट्री करके आप लोगों को सारा डिटेल में बता देंगे।
Thank you.
Chhattisgarh के पावन माटी बलौदा बाजार जिले के कसडोल ब्लॉक के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल तुरतुरिया में छेरछेरा के त्यौहार के अवसर पर बड़े मेले का आयोजन किया गया, जहां हजारों की संख्या में भक्त पहुंचे। वहीं मां काली के दर्शन पूजन भी किया। बताया जाता है कि माता सीता के वनवास काल में यही लवकुश का जन्म हुआ था, जिसको देखने के लिए लोग बहुत उत्साह से आते हैं और मेले का आनंद उठाते हैं।